ओम नमः शिवाय। सभी भक्तों को जय श्री राम, सभी भक्तों को बार बार जय श्री राम। हमारे पास हमारे साथ में रहने वाले कुछ सदस्यों में से एक सदस्य ने पूछा कि भगत जी, हमें ये बताइए कि हम ऐसा क्या करें, निरंतर ऐसा क्या करें जिससे हम उस ईश्वर के निरंतर करीब होते जाएं, जिससे हम उस ईश्वर को जल्द से जल्द प्राप्त कर सकें, और हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। मैंने उनसे बताया कि भाई देखो, हम और आप जिस धर्म में हमने जन्म लिया ये सत्य सनातन धर्म है। मैं जाति की बात नहीं कर रहा हूं। सत्य सनातन धर्म में जो भी जाति है वो सभी सत्य सनातन धर्म में ही आते हैं। भाई, हमने सत्य सनातन धर्म में जन्म लिया, हमें सत्य सनातन धर्म के शास्त्रों के अनुसार चलना चाहिए। सत्य सनातन धर्म के जो सिद्धांत हैं उनको अपनाना चाहिए। यदि हम अपने धर्म से विमुख होकर चलेंगे तो उद्धार होना तो बहुत दूर रहा, हमारी इस आत्मा की कहीं भी गति नहीं हो सकती। हमारा सत्य सनातन धर्म ही पौराणिक है। ये वो धर्म है जो सबसे पौराणिक है और इसकी के बारे में हमें पता लगता है सत्संग में जाने से, कथा कीर्तन करने से, शास्त्रों का पठन पाठन करने से, पठन पाठन यानी पढ़ने और सुनने से। जब हम शास्त्रों को पढ़ेंगे, कथा कीर्तन में जाएंगे, शास्त्रों को सुनेंगे, तो हमें पता लगेगा कि सत्य सनातन धर्म की कितनी बड़ी महिमा है। सत्य सनातन धर्म ही वो पौराणिक धर्म है जिसमें समस्त देवताओं ने दर्शन दिए, समस्त देवताओं ने आकर जन्म लिए। हम उस महान सत्य सनातन धर्म में, भारत भूमि में हमने जन्म लिया।
ये सब बातें हमें किसी गुरु के सानिध्य में रहकर, या फिर आज के समय तो ये नेट उपलब्ध है, इसमें अच्छे मार्गदर्शन को ढूंढे। ऐसी बात नहीं है, यूट्यूब पर हर चीज है, अच्छाई भी है और बुराई भी है, सही भी है और गलत भी है। सोचना समझना आपके ऊपर डिपेंड है, आप उसमें से क्या चॉइस करते हो, आप क्या उसमें से पकड़ते हो। एक ही स्त्री हर व्यक्ति को अलग अलग रूप में दिखती है। वही स्त्री पति को पत्नी रूप में दिखेगी, बच्चे को मां के रूप में दिखेगी, भाई को बहन के रूप में दिखेगी। वो एक ही स्त्री है। ये तो रही उनके अपने निजी घर में रहने वाली स्त्री। मैं कहता हूं बाहर भी अन्यत्र सड़क पर या अन्य कहीं भी आपको कोई स्त्री दिखती है तो जैसा आपका स्वभाव आप उसे वैसे ही देखोगे। किसी को वह अति सुंदर कामनी नजर आएगी तो किसी को वह देवी नजर आएगी, और हम जैसों को वह एक हाड़ मांस जिसके अंदर केवल और केवल गंदगी भरी हुई है, ऐसा एक शरीर नजर आएगा, इसके अलावा कुछ नहीं है। वह सुंदर स्त्री एक हाड़ मांस से बनी हुई, अंदर गंद ही गंद भरी, गंदगी भरी हुई एक शरीर नजर आएगा। जो मेरा है वो ही वो है, उसके अंदर अन्यत्र कुछ नहीं है। शरीर के प्रत्येक अंग से केवल और केवल गंदगी ही निकल रही है। आप ऊपर से नीचे तक देख लीजिए, इन नौ द्वारों को देखिए, इन दो द्वारा, दो कान, दो नाक, दो आंखें और एक मुख और एक जनन और प्रजनन। इन नौ द्वारों में आप निरंतर देखेगा, देखिए कि केवल और केवल इस शरीर से गंदगी ही निकल रही है। तो ये सब ज्ञान हमें सत्संग में जाने से होता है, अच्छे गुरु के सानिध्य में जाने से होता है, शास्त्रों का पठन पाठन करने से होता है। जब आप इसके पास जाओगे तो आपको समझ में आएगा कि मुझे निरंतर किस दिशा में किस ओर बढ़ना चाहिए, किस तरीके से बढ़ना चाहिए। ईश्वर को पाना इतना मुश्किल नहीं है जितना हमने अपनी आवश्यकताओं में डूबकर उनके मोह में फंसकर हमने बना रखा है।
ईश्वर को तो साफ कहना है कि तू एक कदम मेरी ओर बढ़ा, तू एक कदम मेरी ओर बढ़ा, मैं दस कदम तेरी ओर बढ़ाऊंगा, तू बढ़ा कर तो देख। दूसरी बात आती है कि ब्राह्मणों का निरंतर आदर करें। ब्राह्मण जो पूजनीय है उनका निरंतर निरंतर आदर करें। जो संत महात्मा है उनका निरंतर आदर करें। मैं अपनी बात नहीं कह रहा कि हमारा कोई यहां मान सम्मान करे ना करे, मंदिरों में जो पुजारी हैं उनका निरंतर मान सम्मान करें। कारण कि वो हमारे पूजनीय हैं, ईश्वर के समीप है, ईश्वर की उनके ऊपर अनुकंपा है। यदि हम उनका अनादर करते हैं, यदि हम उनका तिरस्कार करते हैं, तो उस आत्मा, उस परमात्मा को हम इस आत्मा से इतने शीघ्र नहीं मिला सकते। कारण क्योंकि उन व्यक्तियों ने ईश्वर के सानिध्य को प्राप्त कर रखा है और हम जब उनका अपमान करते हैं तो समझो उस ईश्वर का अपमान करते हैं। कई बार मैंने देखा यहीं अपने आसपास ही कि लोग आते हैं, आने के बाद अपने जो कार्य उन्हें करने के लिए आए वो कार्य जल्दबाजी में किया और चले गए। भाई जब आपको कोई कार्य आप करने के लिए आए, आपको नहीं उसके बारे में पता, तो मंदिर में जो पुजारी बैठे हैं, जो भक्तजन बैठे हैं, आप उनसे पूछ लीजिए कि मुझे ये अमुक कार्य करने के लिए बताया गया था, ये मैं कैसे करूं। जो संत महात्मा है उनसे पूछ लीजिए कि मुझे अमुक कर्म करने के लिए बताया गया था, परंतु मैं इसे करना नहीं जानता, इसकी विधि को नहीं जानता, आप मुझे बता दीजिए या आप करा दीजिए। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। आप किसी भी मंदिर में जाइए, कोई भी भक्त, कोई भी जो वहां पुजारी आपको ऐसा नहीं कि नहीं बताएगा, बताएगा। आप पूछिए तो सही कि पुजारी जी मुझे अमुक कार्य करने के लिए कहा गया था, मुझे यहाँ पूजने के लिए कहा गया था, मैं किस तरह पूजूं? आप उनसे पूछिए, और अगर आप वो गलत बताते हैं तो उसका दायित्व उनके ऊपर होगा, आपके ऊपर नहीं। वो ईश्वर के समीप रहते हैं, यदि वो गलत आपको राह देंगे तो उसका पाप उन्हें लगेगा, आपको नहीं।
मैं उन सभी भक्तों से निवेदन करूंगा जो यहाँ और या अन्यत्र मंदिरों में जाते हैं, अपनी मन के रुचि के अनुसार उल्टा सीधा कार्य करके आ जाते हैं, ऐसा ना करें, क्योंकि अगर आप ऐसा करोगे, समय भी आपने लगाया, आपने दस रुपए खर्च भी किए, सामान भी लगाया, परंतु कार्य श्रद्धा भक्ति और विधि विधान से नहीं किया तो वो कार्य सिद्ध नहीं होगा। ये सत्य है। कोई भी कार्य होता है वो तरीके से ही किया जाता है। हर चीज का एक तरीका होता है, एक नियम होता है, उस नियम के हिसाब से करोगे तो सब जगह कार्य सिद्ध होंगे। दूसरा आता है कि आप निरंतर जब भी आपको कोई गाय दिखाई दे जो असहाय हो, परेशान हो, उसकी सेवा करें। गाय देवताओं के लिए भी पूजनीय है। मरते समय गाय का बड़ा ही महत्व होता है। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं, कल हम शाकुंभरी देवी गए थे तो वहां पर हमने देखा कुछ व्यक्ति भंडारा कर रहे थे, और जब वो भंडारा कर रहे थे तो मैंने देखा कि वो लोगों को बुला बुला कर कह रहे थे कि आओ भाई, आ जाओ महाराज प्रसाद ले लो, आ जाओ महाराज प्रसाद ले लो, आ जाओ महाराज आ जाओ, थोड़ा सा प्रसाद ले लो। मैं ये बात देखता हुआ चारों ओर घूमता रहा। हमारा तो खैर व्रत था, कल सोमवार था, हम व्रत थे, और व्रत ना भी होते तो भी प्रसाद रूप किसी के आग्रह करने पर थोड़ा बहुत ले लेते प्रसाद रूप। परंतु मैंने जो वहां देखा, जो जाना, मैं वो ये कहना चाह रहा हूं कि कल जब मैंने देखा वहां पर विभिन्न प्रकार के भंडारे हो रहे थे, और भंडारों में देखा उनके आसपास अनेकों गायें, गौवे, अनेकों गौवे उन भंडारे के इर्द गिर्द घूम रही थी, और वो उनको झाड़ू डंडों से ही प्रताड़ित कर रहे थे, उनसे ही उनको भगा रहे थे। तो ये कौन सा तरीका है? आप मनुष्य को हाथ जोड़ जोड़ कर भक्तों को बुला रहे हैं कि आप भोजन कीजिए, भोजन कीजिए, परंतु वो जो गौ माता स्वयं आपके पास आ रही है उसको आप झाड़ू से भगा रहे हो, डंडों से भगा रहे हो। कितना बड़ा मूर्खता का काम है कि आपके झूठे पत्तल को गौ माता पूजनीय माता खा रही है, झूठे पत्तल खा रही है। उसके पास अगर आपके पास देने को लिए नहीं है तो चारा दे दीजिए। आप भंडारा करने जा रहे हो, आप सैकड़ों आदमी को भोजन करा रहे हो, क्या आपके पास एक गठड़ी घास की नहीं रही ले जाने के लिए? क्या आप एक गठड़ी घास के ले जाकर उस गाय के लिए ले जा नहीं ले जा सकते? ये प्रत्येक बार जब भी मैं शाकुंभरी देवी जाता हूं, प्रत्येक माह में जब भी मैं शाकुंभरी देवी जाता हूं तो मुझे ये देखने को मिलता है, बड़ा दुख होता है। मैं लोगों को समझाता हूं कि आप भंडारा करने आए हो, आप कई कुंटल राशन लेकर आए हो, कि क्या आप एक गठड़ी घास की नहीं लेकर आ सकते थे?
और या आपने जो भोजन बना रखा है, क्या उसमें से दो तीन पत्तल भरकर भोजन आप इस गाय को नहीं दे सकते, इन गौओं को नहीं दे सकते? आप कैसे मूर्ख आदमी हो? ये गायें जो झूठे पत्तल, झूठे लोगों के झूठा भोजन खा रहे हैं और खाने के बावजूद जो खा रहे हैं उसको भी आप इनको भगा रहे हो, उनको भी आप झाड़ू से मार रहे हो, ये कहां का तरीका है? दूसरा, ये जो बंदर आप देख रहे हो, ये बंदर भूख से बिलबिला रहे हैं, चारों ओर बैठे देख रहे हैं, आप लोगों को बुला बुला भोजन कर रहे हो। ये बंदर जो आपको देख रहे हैं, ये जो ईश्वर के प्राणी, जो आपको ईश्वर के जो जीव आपको देख रहे हैं, क्या आप इनके लिए क्या लेकर आए हैं? आप आप इनके लिए इनके लिए क्या लेकर आए हैं, आप बताइए जरा। आप पूरी हलवा, आप जो कुछ भी मनुष्य को आप सभी भक्तों को खिला रहे हैं, इनको आप क्या खिला रहे हो? आप भक्तों से भी मेरा निवेदन है, कल मैं जब शाकुंभरी देवी गया तो आपको यकीन नहीं आएगा, मेरे पूरे बैग में फल ही फल भरे हुए थे जो मैंने केवल बंदरों के लिए लेकर गया था। मेरी सामर्थ्य ऐसे नहीं थी कि मैं भंडारा कर लूं वहां, जन समुदाय के लिए भंडारा कर लूं, परंतु इतनी सामर्थ्य तो थी कि मैं शाकुंभरी देवी में कम से कम पैसे चढ़ाए। उसके विपरीत एक बैग फलों का भरकर ले गया और जितने जितना मेरे से हो सकता था मैंने बंदरों को फल बांटे, फल दिए। आप जब भंडारा करें तो आप चारों ओर देखिए, क्या आपके पास कौन से जीव जंतु हैं जो आपके पास आ रहे हैं भोजन के लिए, आप उनके ऊपर ध्यान नहीं दे, केवल भक्तों के आइए भगत जी भोजन ले लीजिए, आइए भगत जी प्रसाद ले लीजिए, केवल भक्तों की तरफ ही ध्यान दे रहे हो। ये जो चारों तरफ बैठे, क्या ये भक्त नहीं है? क्या इन्हें प्रसाद लेने का, इन्हें प्रसाद देने का आपका हक नहीं है? आप सोचिए जरा। आप जब कोई कार्य कर रहे हैं तो उसे पूर्ण तरीके से करें, अच्छे तरीके से करें, तभी वह कार्य सिद्ध होता है। यदि आपके कार्य करने के बाद एक भी जीव आपके सामने से असंतुष्ट होकर जा रहा है तो उसका कोई फायदा नहीं। फायदा तब है जब वह पूर्णतः संतुष्ट होकर जाए। वह जो जीव जंतु आपके पास है वह भी आपके द्वारा भोजन जो आप उसे देना चाह रहे हैं उससे संतुष्ट होकर जाए। ये नहीं कि आप सभी कुछ भक्तों को तो आप भोजन करा रहे हैं, जो भक्त आपके पास ऑटोमेटिक आ रहे हैं उनका आप पूछ भी नहीं रहे हैं। दूसरा, मैंने उन भक्त से बताया जो मेरे साथी थे कि भाई ये तो रही कर्म की बात, अब दूसरा कर्म एक और आता है जो मैं तुम्हें बता रहा हूं। पर स्त्री गामी किसी भी स्थिति में मत बनना।
यदि तुमने परस्त्री गमन किया तो परलोक में तुम्हें लोहे की बनी स्त्री से निपटाया जाएगा, ये सत्य है। तुम परलोक में जाने के बाद तुम्हें जो यातना के आदेश दिए जाएंगे, यमदूतों का आदेश जाएंगे और तुम्हें नरक लोक में डाला जाएगा। उस नरक लोक में तुम्हें लोहे की तपाई हुई स्त्री से आलिंगन कराया जाएगा। ये सत्य है, प्रमाणित है। आप गरुड़ पुराण को पढ़कर तो देखिए। ईश्वर को पाने का ये तरीके हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। ईश्वर पर विश्वास, स्वर्ग नरक पर विश्वास, परलोक पर विश्वास यदि मनुष्य को नहीं है तो वह ईश्वर को कभी नहीं पा सकता। आप ईश्वर पर विश्वास रखिए, परलोक पर विश्वास रखिए। साथ ही मैं उन माता बहनों से भी कहूंगा जो पर पुरुष की ओर कुदृष्टि से देखती है, पर पुरुष की ओर ध्यान आकर्षित करती है, वे भी इस बात को सचेत रही कि उनकी भी मरने के बाद नरक लोक में दुर्गति होगी। उन्हें भी लोहे से तपाई हुए लोहे के बने व्यक्ति से आलिंगन करना होगा, तड़पना होगा, बिलबिलाना होगा। परमेश्वर को पाना तो बहुत दूर रहा। मनुष्य जीवन ये भोग भोगने के लिए नहीं हुआ है, ये मनुष्य जीवन अपनी आत्मा का उत्थान करने के लिए हुआ है। आज पारी में देख रहा हूं, निरंतर देख रहा हूं, हर व्यक्ति के पास मोबाइल और वो जहां देखा वहीं सेल्फी ले जा रहा है, जहां देखा वहां सेल्फी ले रहा है। दिन मर दिन भर सैकड़ों सेल्फी तो ले लेते हैं, परंतु अगर मैं उनसे पूछूं कि तूने पूरे दिन में कितना भगवान नाम लिया, तो वह भगवान के बारे में एक शब्द भी नहीं बोल सकता। नाम तो बहुत दूर रहा, उसने तो भगवान का ध्यान भी नहीं किया। भगवान होता क्या है? सुबह से उठा, अपने निरंतर कार्य में मग्न निमग्न निमग्न, जहां देखा मोबाइल निकाला सेल्फी लेने लग गए, परंतु उस ईश्वर का एक बार नाम तक नहीं लिया। यही कल मैंने देखा कि शाकुंभरी देवी या अन्य स्थानों पर जहां पर देव मंदिर होते हैं, लाइन लगी हुई, लाइन में लगे हुए लोग पीछे खड़े और सेल्फी ले रहे हैं, पीछे खड़े हुए सेल्फी ले रहे हैं। मंदिर में गए तो भी सेल्फी का ही ध्यान है, उस ईश्वर का ध्यान है ही नहीं जिसके पास आप जा रहे हो। तो ऐसी यात्रा का, ऐसे जाने का फायदा क्या है? ये आपके नित्य कर्म थोड़े ही है जो आप कर रहे हो। जिस उद्देश्य से यहाँ इस पृथ्वी पर आए हो, इस सत्य सनातन धर्म में आपने जन्म लिया, क्या आपने वो सिद्ध कर लिया? क्या आप उसके लिए प्रयत्न कर रहे हैं? पहले आप उसके लिए प्रयत्न करो।
इस फोटो खींचने से, इस कार्य में लगने से या इन चीजों को करने से आपकी कोई विशेष बड़ाई नहीं होगी। आपका परलोक में ये कुछ भी काम नहीं आएगा, वहां पर इसकी कोई बड़ाई नहीं होगी। आपने कितने फोटो खींचे, क्या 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 नहीं किया। और जो संसार आपकी इस चीज पर बड़ाई करेगा ना, ये संसार भी मिटने वाला है, आप भी मिटने वाले हो, आप भी जाओगे, ये संसार भी चला जाएगा। दस बीस पचास साल बाद आपको और इस संसार जो व्यक्ति आज सामने खड़े हैं, इनको कोई नहीं पूछने वाला। निरंतर मनुष्य मृत्यु की ओर जा रहा है, निरंतर जो पैदा हुआ वो मर जाएगा, निश्चित है। ऐसा कार्य करो जिससे इस आत्मा का उत्थान हो, ये परमात्मा की ओर अग्रसर हो, परमात्मा के सनी सानिध्य को प्राप्त करे, ऐसे कर्म करो। मैं ये नहीं कह रहा कि आप सेल्फी ले रहे हो कर रहे हो तो ये मत करो, करो जो आपको करना है करो, कोई बात नहीं, लेकिन साथ साथ ऐसा कर्म भी करो जो सात्विक को अच्छा हो, जो आपकी आत्मा को अच्छा लगे, निरंतर करो। मैं आपको बार बार हर वीडियो में कहता हूं कि जो कार्य करो सात्विक कार्य, वो निरंतर करो, तभी उसका फायदा है। दूसरा, नशीले पदार्थों का सेवन यदि आप करते हैं तो उसको धीरे धीरे कम कर दें और कम करने के बाद धीरे धीरे उसे छोड़ दें। नशीले पदार्थ से बुद्धि एकाग्र कभी नहीं हो सकती। बुद्धि के अंदर विकार आएगा, सोचने समझने की शक्ति धीरे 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 खत्म हो जाएगी, और जब वो खत्म हो जाएगी तो आप ईश्वर को कभी प्राप्त नहीं कर पाओगे। क्योंकि नशा एक ऐसा होता है, जब नशा इंसान को चढ़ता है तो नशा में व्यक्ति अपने जो विवेक है उसकी शक्ति को खो देता है, सोचने समझने की शक्ति को खो देता है। नशा उसको ये भुला देता है कि तुझे अमुक कार्य करना चाहिए, अमुक नहीं करना चाहिए। आपने सत्य सनातन धर्म में जन्म लिया, मैंने भक्त जी को, भक्तों को, अपने साथियों का, आपने सत्य सनातन धर्म में जन्म लिया, आपका कर्तव्य है कि आप हमारे बड़ी ही नदी गंगा जी बहती है, साथ में यमुना जी बहती हैं, हम भारत भूमि में रह रहे हैं, ये भारत भूमि ही पुण्य में भूमि भूमि है, ये भारत भूमि ही महान तीर्थ के समान है। हमने ऐसी भूमि जन्म लिया, हमें इस गंगा का सानिध्य प्राप्त करना चाहिए। साल में एक बार तो उस गंगा के दर्शन करने चाहिए, उस गंगा माँ के दर्शन करने चाहिए जो स्वर्ग लोक में भगवान विष्णु के पास रहती थी और आज हमारे पाप धोने के लिए पृथ्वी लोक पर है।
परंतु हम उसके दर्शन करना तो दूर, उसे अपवित्र कर रहे हैं। गंगा के पास जाकर सैकड़ों अपराध कर रहे हैं, सैकड़ों पाप कर रहे हैं, मल मूत्र उसके पास कर रहे हैं। तो ये हमारे बोझ आत्मा पर कितना बड़ा बोझ है। क्या हम इस तरीके से अपनी आत्मा का उद्धार कर सकेंगे? कभी भी नहीं कर सकेंगे। भगत जी, आप गंगा के पास जाइए, गंगा के पास जाकर उनको प्रणाम कीजिए, उनकी वंदना कीजिए और स्नान कीजिए। ये सौभाग्य की बात है कि इस देवताओं में रहने वाली माँ गंगा हमारे सामने है और हम इतने पास रहने के बावजूद भी गंगा का स्पर्श नहीं कर पा रहे, गंगा को के अंदर जाकर हम अपने इस आत्मा को शुद्ध नहीं कर पा रहे। आप प्रति वर्ष गंगा के पास जाइए, ये नहीं कि आप सावन में ही जाइए। देखो, मैं भीड़ से खंडन करता हूं, जहां भीड़ होती है आप भीड़ से बचें। बारह महीने, महीने के तीस इकतीस दिन मेरे लिए सब एक समान है। सभी त्योहार हर रोज है। अगर आप निरंतर पूजा करते हो तो आपके लिए सब एक समान है।